हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में लंग फिश अर्थात डिप्नोई के बारे में बताया जाएगा, जो कि इस प्रकार है। लंग फिश डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन को प्रदर्शित करता है और यह सामान्यतः फिश और एम्फीबिया के बीच की कड़ी है और इसकी तीन जेनरा होती है जो कि पूरे विश्व में तीन जगह पे फैला हुआ है। तो लंग फिश के पास रिस्पिरेटरी ऑर्गन के रूप में लंग्स पाए जाते हैं और they shows connecting link between fish and amphibian. इसके तीन जेनरा जो कि इस प्रकार हैं, लेपिडोसिरेन, protopterus and neoceratodus. तो ये जो लेपिडोसिरेन होता है यह अमेरिका में डिस्ट्रीब्यूटेड है, प्रोटोप्टेरस अफ्रीका में और नियोसिरेटोडस ऑस्ट्रेलिया में डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो ये ऐसे फिश होते हैं जिसमें कुछ कैरेक्टर्स फिश के होते हैं और कुछ कैरेक्टर्स एम्फीबियन के होते हैं, इसलिए इन्हें connecting link between fish and amphibian कहा जाता है। अब इसके अगले टॉपिक में हम यहाँ पे देखते हैं एम गैम्बुसिया एफिनिस। यह एक प्रकार का मॉस्किटो फिश है जो मॉस्किटो के लार्वा को फीड करता है और यह एक एग्जोटिक फिश है, यानी कि जिसे विदेशों से इंपोर्ट किया गया है और इसको इंपोर्ट किया गया था इटली से और इसका सीधा संबंध होता है मलेरिया को कंट्रोल से। यह कंट्रोल करता है मलेरिया को biologically by feeding mosquito, feeding upon mosquito larva.